भारत में हर दस साल में जंगनना होती है लेकिन साल 2011 में सोश्यो एकनॉमिक एंड का सेंस्स दोहजार ग्यारा शुरू हुई यूपिये टू में शुरू हुई जाती जंगनना एंडिये सरकार में साल 2016 में खत्म हुई करोणों रुपए खर्च करने के बाद सरकार ने आकड़े जारी नहीं किये अब जब NPR के नए स्वरूप पर हंगामा मचा हुआ है तब जाती आधारित जंगनना की मांग फिर से जोर पकड़ने लगी है जाती की गिनती सियासत का पहारा पढ़ा जा रहा है दरसल बिहार वधान सभावे गुरुवार को जाती आधारित जंगनना कराने के लिए प्रिस्ताव जो है पारित कर केंदर सरकार से मांग की गई है किये गए तो दुबारा जाती आधारित जनगनना की मांग सियासत का पहाड़ा ही नज़रा आती है इसी के एर्दगिर्द आज हमारी चर्चा जो है वो रहेगी तमाम गैस्ट हमारे साथ जुड़ेंगे लेकिन उससे पहले चलिए इस रपोर्ट पर नज़र डाल लेते हैं तो बिहार में जनगनना के सवाल अब जाती से भी जुड़े होंगे विपक्ष की मांग को मानते हुए नितीश सरकार ने फैसला ले लिया है सर्व समती से पास हुए इस फैसले के बाद तमाम राज़ुनितिक मुद्व पर एक दूसरे के खिलाफ रहने वाले आर जेडी जेडियू इस बार इस मुद्वे पर एक साथ ख़ड़े होगा है बिहार सरकार के इस वैसले का असर यूपी में भी नजर आने लगा यूपी में विपक्ष की दो सबसे बड़ी पार्टियां समाजवादी पार्टिय और कॉंग्रेस ने विधान सभा में सवाल खड़े किये और यूपी सरकार से भी बिहार की तर्च पर जातीकत जनगर्णा कराने की मांग की एनपियर में समाजवादी पार्टिय ने पिछड़े वर्ग के लिए अलग कॉंग्रेस भी अब जातीकत जनगर्णा के सुर में ताल मिलाती दिखाई पड़ रही है देश में 75% पिछड़े वर्ग की अबादी पैसर से भी अधिक ही है और उसका कान में नहीं यह देश में पिछड़े वर्ग के साथ विश्वास घात है कि हमारे राष्टी अधागी हमें साइस्वाब को कहते हैं कि जातिगत जर्गर्णा करा दी जाए जैसे आरक्षर के नाम पर जगना होता रहता है समान में पिछड़े में दलित में तो जिसकी जितनी संख्या हो उसके हिसाथ से उसको आरक्षर दे दिया जाए को जगने न लेकिन यह सरका जातिगत जर्गर्णा कराने से भग रही है निन में हमने इसलिए लिया था कि केंद्र सरकार का यह इशू जरूर है पर प्रदेश सरकार अपने विधान सभा से यह प्रस्ताव भेज सकती है कि इसका संचोधन करने के लिए यह प्रस्ताव उत्तर से प्रजेश सरकार केंदर को भेजे ये अधिकार विधानसभा उत्तरपिदेश का है अब सवाल ये उठता है कि बिहार में जेडियू के साथ सत्ता में बैटी बीजेपी ने विपक्ष की बात को मानते हुए आसानी से फैसला कर लिया जाति का ते जनगर्ना की मांग को पूरा करने का फैसला लिया गया महराज में भी जनगर्ना में जाति के नाम को शामिल करने की तैयारी चल रही है इस सब के बीच सवाल ये भी के 1931 के आंकडों के आधार पर पिछली जातियों के लिए योजनाय तैयार की जाएंगी और ऐसे में अब जाती और जन्गरणना का सवाल बीजेपी के गले की फांस तो नहीं बन रहा पेरो रिपोर्ट आरनाइन टीवी उत्तर परदेश उत्राखंड आनाइन के कुछ सवाल है जिसके इर्दगिर्द आज हमारी चर्चा रहेगी जाती के आधार पर जन्गरणा से सियासी फाइदा आकरकार किसको पहुचेगा किसका फाईदा है इसमें वहीं क्या बिहार की तरह यूपी में भी लागू होगा जातिकत जनगनना जिस तरीके से मांग उठ रही है, अब सापा के लोग भी कह रहे हैं कि इस तरीके से प्रिस्ताव जो है पेश किया जाना चाहिए, जातिक आधार पर जनगनना से नुकसान किसको होगा, फाइदा या नुकसान है भी या नहीं, इसे भी देखना होगा. उनिस्व उकतीस के आख्डू पर कब तक बनाई जाती रहेंगी योजटनाए जिहां अभी तक जो आख्डे हैं वो उनिस्व उकतяж के ही हैं, उसी पर योजटनाए जो है बनाई जाती है, जातिक आधार जाती की जा रही है कि 2021 में जो जनगनना होनी है वो जाती आधारत हो तो अब बिहार में एलेक्शन भी है इस साल चुनाव होने हैं 2022 में यूपी में चुनाव हैं अब सियासी पार्टी जो हैं वो पहाड़ा पढ़ने लगी है और ये क्यों क्योंकि इससे फायदा नुकसान तमाम त जारी नहीं किये गए हैं 2011 में शुरुआत होती है 2016 में जाके खत्म होती है 31 मार्च 2016 ये खत्म होती है जनगनना लेकिन आकड़े पेश नहीं किये गए जाते आधारत तो फिर से मांग क्यों उट रही है आकड़े क्यों नहीं पेश किये गए उसमें कहां क्या खामिया रह ग स्टूडियो में मौजूद है वरिश पत्रकार विश्वेंद्र कुमार हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है और बिस्पी के लीडर धरम विशौदरी हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है वहीं सपा के लीडर अर्विन कैठेरिया हमारे साथ स्टूडियो में मौज कौन-कौन पक्ष में हैं और अगर हैं तो उसके पीछे तर्क क्या है धर्मवीर जी आप से पहले शुरुवात करना चाहूंगी देखे बेडम ये जो 1931 में जातीगत जगड़ना हुई और आज भारत कहां 21 सदी में आ गया तो कब तक आप पुराने आखनों पर इस देश के जो संसादनों पर जो 15% का कबजा है उसको कैसे जस्टिफाई करेंगे बहुजल समाज पार्टी की बहुत पुरानी मांग है कि जिसकी जितनी हिस्तेदारी जिसकी जितनी भागीदारी उसकी उतनी हिस्तेदारी और जो बाबा सावंबेटकर ने समिधान में विवस्ता की थी कि ये OBC के लोगों को 52% आरक्षण मिलना चाहिए लेकिन वो जातीग जडगरना नहीं है इसलिए आज तक उनको वो उतना प्रतेदित नहीं मिला और यही यही हालत और दूसरी अन्यजातियों के साथ में मंडल आयोग में जो सिपारे से लागू हुई एक समय में बारे सो जातिया थी और ज्यादा हो गई डाही जातियां हो गई लेकिन सरकार क पास में कोई भी आंकड़ा इस तरीके का जातिगत नहीं है जो बिहार सरकार ने किया है हम उसका समर्थन करते हैं और हम मांग करते हैं कि पूरे देश में सरकार को जातिगत आंकड़े पूरे उपलब्द कराने चाहिए और जो समिधानिक अनुपात में पिछणों को और अती की भी है मिडम जी मुझे बड़े दुखे साथ कहना पड़ रहा है कि 1931 के बाद जो जडगणना हुई भारत भारत सरकार लगातार उसके आधार पर इस देश में जातियों के आधार पर जो बिवस्थाएं बनाई जा रही हैं उस पे कायम है आज बिहार में जिस तरह से पार्टी में गडबंधन होते गए और जिस तरह से वो देश में NPR NRC की राजनीत कर रहे हैं उसके बिरोध में लालू प्रसाद यादाओ की मांग को रखते गए उन्होंने उसे पारित करवा दिया है यह स्वागत योग है और हम समाजबादी पार्टी के लोग भी इस पे मांग करते हैं कि हर प्रदेश में विशेश रूप से उत्तर प्रदेश में जात्गत जणगरना करवाई जाए ताकि हम सभी लोगों को चात की आधार पर इस देश में लाम मिल सके हरीश भारदाशी देखिए जो जातिए विवस्ता है वो समाज की एक सत्य है इससे नकारा नहीं जा सकता और निश्यत तोर पर अगर जातिगत गणना के आधार प्रकरा आथिक द्रस्टी से लोगों को समझा जाए उनकी विवस्ताइं समझी जाए कि कौन कितना संपन्न हो गया कैसे संपन्नता आई कहों पिछड़ा रह गया कौन गरीब रह गया कहां पर किसको नहीं क्योंकि तर्क को सुनना चाह रही हूं सर उसके बाद सवाल तीखे जरूर होते जाएंगे क्योंकि आप अभी आप जो कह रहें सर वर्ट तो वर्ट नोट कर लीजिए सब के उपर आउंगे और सब सवाल होंगे यह पहली दफा नहीं है 1931 देश आजाद नहीं हुआ और आज की बात कर रहे हैं और फिर से यह जिन बोतल से बाहर निकला है अब आप लोगों को याद आ रही है कि होना चाहिए और नितीश जी ने बहुत अच्छा कर रही है और उसके आधार पर कहीं कोई योजनाओं में और अच्छा ही निकल कर आएगी तो निशित तोर पर उसमें कोई बुराइकी बात नहीं है जाती का आधार पर अगर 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 देश के अंदर होती है तो कोई इसमें मेरे हसाब से कोई बुराई नहीं है चलिए देदा से हैं पहली बार जब हुई 1931 में उससे पहले वी जन्गरना वे थी उससे जन्गरना की शुरुआ एत्था रिकटर से हो गई थी और एक एसी में पहली बार रेटन में जन्गरना अई लेकिन जाती की जंगर्णा सबसे पहले 1931 में हुई और जो जंगर्णा हुई उसी के आधा पर क्यों हुई जाती के आधा पर ये जंगर्णा उससे पहले जाती के आधा पर जंगर्णा नहीं थी तो जंगर्णा जैसे जंगर्णा हुई तो उसके पीछे मंसा दो हैं आज भी दो इमंसा हैं एक तो है क Chris की पालिसी उनके लिए बनाई या जैगा जी बिलकुल करेक्ट दूसरा के लिए बहुत important है लेकिंगे जहां तक हम बात कर रहे हैं कि राजनीती करने की क्योंकि अभी तक हम जो भी राजनीती हो रही है फैसे ही यह आएकड़े कुलेंगे तो यथा इस्तिती अभी को मालूम होगी तो सब गोल वंद हो घंगे अभी आरगनिंग करने में आखड़े जो दे रहे हैं समी जाती हैं कभी बताती है अपने को बड़ा चड़ा के बताती हैं तो ये जो गेम खेलने का, टिकेट लेने का और बहुत सारी चीज़े हैं, ये राजनेतिक फाइदा और नुक्सान इसमें ज़्यादा देख रहा है, पॉलिशी के विकास को अगर देखा जाए, क्योंकि क्यों जंगरना की जा रही है, पॉलिशी किसके लिए बनाए जा रही ह पक्ष में तो है ना सर, ने बिलकुल पक्ष और बिपक्ष में दोनों पक्ष के रहा हूँ, मन्शा की उपर है, मैंने पहले कह दिया, मन्शा गॉर्मेंटों की है, तो ये जो भी सरकार सत्ता में रहेगी, उसकी मन्शा पर डिपेंड करता है, कि वो कैसे लेती है, या प्रफेसर देवराज जी ने कहा, दोनों पहलूओं को दिखा दिया, और सही में इसी के इर्दगिर्द पूरी चर्चा ही घूमेगी, कि आज ही याद क्यों आ रही है, और राजनितिक पॉलिटिकल पार्टी जो बात कर रही है, जिस उत्थान की बात कर रही है, वो कैसे घ किया जाएगा, विश्विन स्भी, इसमें दोराई नहीं है, कि जन्गना जाती आदार पर होनी चाहिए, चुकि इसके होने से वैपक परभाव होंगे, बहुत बड़े लाब होंगे, बहुत सारा खर्च होता है आरक्षन के आदार पर, और या कुछ योजनाओं को दिया ज से, तो उसका यह नहींपता में, इसकी संख्या कितनी हैं, तो संख्या का जानकारी होना आमाले लाब करे का जिस परकार से योजनाओं बनती हैं तो उसमें कि जन्गन संख्या की जूरुद पढ़ती है, तो जाती के आधार पर उसका ज़्यादा और बड़ा लाब होगा, और इसके फायदे होंगे कई रूप में बताना चाहूंगा अठारासो लगबाब बहातर में पहली बार जाती के आदार पर जन्गना होई थी उसके बार जाती का आदार पर जोड़ा जोड़ा एक बार जाती का आखड़ा है लेकिन जाती के आदार पर जाती के आदार पर नहीं है तो उससे में देखे गए डाटे इसके लाव और हानी लेकिन आज जो परिस्तिया है बहुत जरूरी है कि जन्संक्या का जाती के आदार पर जन्गना होना बहुत जरूरी है अवश्यक है अवश्यक है होनी चाहिए तो तर्क दीजिए और इसके प्रोज और कॉन्स जो आपको लगता है क्योंकि जवाब अब संदीब जी ही देंगे कि होगी या नहीं होगी कि 2021 में जो जन्गनना होनी है वो कैसी होगी नपियार में जो चीजे लागू के क्योंकि नपियार ही वो जो सरूप है उसी के लिए चर्चा जो इतनी चल रही है उसको बदला गया है उसको लेकर इतना हाय तौबा मचा हुआ है उसके बाद अब ये जातिगत आधारित जन् लाभारती के पास पहुच पाता है तो लाभारतीयों की पर्तिशत संख्या कितनी है ये तो जानना जरूरी है और दूसरी बात एक चीज़ और की भारतीय राजनीती में जाती वो कोड़ है जो कभी निकलने वाला नहीं है इसमें से आप इसको नहीं निकाल पाएंगी जात कर दिए जाते हैं जाती के आधार पर चुनाव लड़े जाते हैं तो आप इस जाती को निकाल के बाहर नहीं फेक सकती हैं लेकिन कम से कम समाज हित में किसी जाती की बात यह कर रहा है हमसे इदी इमानदारी से पूछे तो 20 साल पहले तीस साल पहले विद्व मंडल आयोकी सब्सक्राइब करें तो मैं मुझे खुद समझ में नहीं आता है रिपोर्ट देख रहे थी और उसमें यही बात कही गई थी जो आपने कहा था कि उस वक्त जब मंडल कमिशन लागू किया गया या मंडल कमिशन बनाने की बात थी तो कोई ऐसा ही जर्नलिस्ट थे वो कहा रहे हैं तो कैसे मालने बदली हैं कुछ असपस टाकड़े हैं आपके पास किस मामले में बदली हैं लगातार एक ही पैटर्न पे आप चलते चले आया तो कहीं तो इसका आन्त होना है लेकिन मैं बार बार कह रहा हूं कि यदि इमांदारी से अभी दिवराजी जो बता रहे थे ब बाकी सत्ता में बैठे लोग तो कई बार इस तरह की बाते करते हैं विवक्ष लोग जो आज भी पक्ष में हैं उनको जब मौका मिला वो नहीं कर पाए आज जो पक्ष में हैं वो उनके उपर सवाल ख़़ा करते हैं तो अब क्या सरकार की मंसा वाकई इमांदारी के साथ द बेकर इतना हाय तौबा मचा हुआ है या एक मांग उठी है बिहार से प्रस्ताव पारित कर दिया गया है खुद आपकी पार्टी वहां सत्ता में साथ में है जडियू के तो क्या कहेंगे क्या इसे इस मांग को माना जाएगा क्योंकि 2018 में खुद कह चुके हैं राजना सिंक इनने कहा था कि जाती आधारी जडगनाना के वह पक्ष में हैं हाला कि अब आप सत्ताधारी दुबारा आँगे अब क्या रोल है से श्वेता जी देखिए जो रास्ट के हित में होगा पाटी वही करेगी जो सबसे महत पूर्ण बात है मैं बताओं जिस जडगनाना को लेक आप लोग देखिए तो बात की बात है लेकिन देखें कि अगर बहतर सुझा होगा तो उसका पालन भी होगा मैं सबसे महत पूर्ण बात करता हूं कि जनगरना भारत में जब भी होती है उसके अधार का ऐसी जिले लेबल पर हमें पता होता है कि जब वोटर लिस्ट बन रह लेकिन यह छुपी हुई है तो जो राष्ट की समय जो इस्थिती है आज की स्थिती है परिवेश है बहतर राष्ट की परिकल्पना है उसमें क्या बहतर होगा वो सरकार किंद्र सरकार सभी से सुझाओ लेकि जो बहतर हो का करेगी लेकिन भारत की जनगरना जो होनी है यह होनी है तैह 2011 में जो सोशियो एकनॉमिक कास्ट सेंसस की शुरुआत हुई 2016-31 मार्च वो खत्म होता है सर अभी तक आकड़े जो जाती आधारिते वो जारी नहीं किये गए खामिया बहुत है चार करोड से उपर खर्च कर दिये जाते हैं उसके बाद भी आकड़े जारी नहीं किये जाते हैं और कुछ नहीं बताया जाता है क्यों नहीं जारी किये गए सवाल का जवाब दीजी देकि श्वेता जी होता है क्या है कि जब अभी बहुत अच्छी बात कौसिक जी ने कही मतलत सरकार कोई भी योजना बनाती है और अंतिम व्यक्ति तक उसको पहुंचाना होताै तो वो अपने लिए एक डाटा तयार करती है ताकि जो अंतिम व्यक्ति लाभारती उसको तो आजादी के बाद एकारखछन की ब्योस्ता भारत में चल रही है उसको आप नकार नहीं सकते और जो अंतिम व्यक्ति है अंतिम पीड़ी पर बैठा हुआ व्यक्ति है उसको बहतर करने के लिए सरकार हर सरकार प्रयत्म करती है वो किसी की भी सरकार हो वो चैसे कांग्रेस क योजनाओं को जोड़ने का हो या फिर bank account खुलवाने का हो खाते में पैसे डारेक्ट जमा करने की हो तो सरकार की कोसिस रही है और अंतिम व्यक्ति तक पहुचने की कोसिस रही है और रही बात कभी-कभी हम जब देश की प्रस्तिती भगोले की स्तिती को ध्यान में रखते हु में मुझे अपने सवाल का जवाब नहीं मिला कि आंकडे जारी क्यों नहीं हुए तो कहीं न कहीं तो यहां पे प्रोफेसर प्रोफेसर साहब जो बात कह रहे हैं वह यहां दिखती है कि मंशा क्या है संदीब दुबे जी अपने बातों को बहुत चत्राई से छुपा रहे है दो हजारा में राजना सिंग कहते हैं कि जाती आधारित करेंगे उसके आकड़े अभी तक क्यों नहीं पेज़ें लड़िये मत सर लेकिन जवाब तो आप दीजिएगा अगर पैसे लगने करने दीजिए न हम तो सरकार नहीं हम और आप तो सरकार नहीं करते हैं तो दूसरा पहलू मुझे जादा नजर आता है सर ये जो दो पहलू उन्होंने बताया कि एक तो विकास की योजनाय कैसे बनेंगी आप कह रहे हैं कि हमने तो आंतिम पंक्ती में जो खड़ा अंतिम वेक्ती है उस तक कैसे चीज़े पहुचे इसके लिए हम काम कर रहे हैं लेकिन आप आंकड़े अगर नहीं रख रहे हैं पहले जाते हैं जब सोश्योट एकनॉमिक रिफॉर्म के ऊपर को जनगर्ना हुई तो सरकार राइट वह रिफॉर्म रहे हैं तो सरकार की यहीं होगी कास्ट कोही तो रिफॉर्म करेंगे ना जागा था मंदल कमीशन ने ये बोला था अपनी रिपोर्ट में मंदल कमीशन ने कहा कि हमें बहुत मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है हम मान के चल रहे हैं 1931 में जो चीजे उस समय जाती आधारित जनगणना हुई थी जनगणना कीजे वहीं सरकार NPR की बात कर रही है जिसमें उन सवालों को रखा गया जिससे लोगों को आपती है है तो क्या माना जाए його स्यासत नहीं है तो क्या है स्यासत नहीं यहीं स्वता जीद देश की जो मूह्म मूल भावना है तो है रास्टियता को परदर्शित करते हुए अगर जनगणना हो रही ही तो रास्त के लिए ज आ बो सरकार करती सभी योजनाओं को लेकि अंतिम व्यक्ति तक पहुंचाना ही सरकारों का लक्ष है और जनगर्णा का जो आधार है वो यह नहीं है कि देश में हम आरक्षन दे रहे हैं संदीब जी कभी सिधे सवाल का सीधा की वहते दिया कि यह ना बीजेपी को अब यह चीज थोड़ी भूल जानी चाहिए कि राष्ट्रियता राष्ट्रियता के राष्ट्रियता की बात क्या जरूरत नहीं है मंदल कमिशन की चीज़ों को लागू करने से पहले मंदल कमिशन के समय कि यह चीज़े नहीं सोचनी चाहिए थी सरकार को मंदल कमिशन अपने रिपोर्ट में यह बाते कहीं है कि हमें बहुत मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है और उनकी सिपारिश में यह भी था कि जाती आधारत जंगनना हो क्या आपकी सरकार नहीं उसके बाद कितने साल तक आपने राज किया सर लेकिन उसके बाद भी आपने जरुद महसूस नहीं कि आज यहां स्टूडियो में बैटके आप कह रहे हैं कि होनी चाहिए क्योंकि आपका वोट बैंक है क्योंकि आपको लग रहा है कि बिहार का एलेक्शन नजदीक है शब्द बोलके ना हमारे दर्शकों को ना कंफ्यूज मतने काल खंड की परिस्तितियों पर कोई नहीं समझेगा सब्सक्राइब सब्सक्राइब तो बाबा साव अमेटकर ने कहा कि बैए ओबी सी को जो है आप 52 परसेंट आरक्षन दीजे उसके लिए काका कालेकर आयोग बना 1954 में लेकिन कॉंग्रेज की ततकाली सुरकारों ने उस काका कालेकर आयोग की रिपोर्ट को रद्दी की टोक्री मिडाल दिया इसे कहते काल ख पैलंग सर्कार नहीं कर रही है उनको धरिक नहीं मिल्ला आये यह सरकार जो है 15 परसेंट लोगों को कर Rs. शत्त की चासली खिला रही है और बांकी लोग जो है सॉत्त के लिए लाला एक घृतकर ऑने लेयोख सी को रियोंकों कता वे हैं करके बाचे हूए हैं यह जो पन्द्रा पर सेंट लोग ने दुसरे के बावन पर सेंट लोग है विज्टे जो पैदा करने का थे शन्ता का पर भावन करें ने का और डूह दो के शोड़े का का थे शाणंता है सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब पिछड़ा वर्ग आयोग है पिछड़ा वर्ग डेवलप्मेंट फंड है राज्यों में पिछड़ी जातीयों के लिए मंत्राले बने हुए यह सारे जो आंकड़े यूज करते हैं वो 1931 के कहां है सर कितने साल आपने राजनीती की है और आप बैट के स्टूडियों में बोल रहे हैं बोली बाली जनता को कालखंड परिस्तिती मुझे समझा दीजे मैं आपसे यही किना चाह रहा हूँ कि जैसा जिस परिस्तिती के हिसाब से निर्णा होता है सरकार करती हैं और उनकी बहत्री के लिए समाज की बहत्री के लिए अज जो 1947 में जो अनुसूची जन जाती की इस्तिती थी और साथ में जो पिछणों की इस्तिती थी निश्यत तोर पर उसमें सुधार आया है लेकि उत्रा सुधार नहीं आया है जितना सुधार होना चाहिए था देटा बता दूसर सुधार तो आप लोग आंकडों में बहुत खेलते हैं लेकि उतना सुधार नहीं आया है अभी तो आप उनकी लोगनी परिवर्तन हुआ है और बहुत कुछ होने की जबुत है हम लोग अपने दम पे करते हैं हम लोग अगे बढ़ते हैं उसी समय भी अब साहिब की बात जो कह रहे हैं आप देखिए उस उस जमाने में उन्होंने इतनी पढ़ाई लिखाई एक ही मात्र रास्ता आप लिक कर आगे बढ़िये टैक्सपेयर बनिये हमारा पैसा आप लोग इस्तमाल कीजिए डेटा इखटा करवाईए डेटा जारी मत कीजिए और उसके बात कहेंगे कि सब ही पार्टियां सलिपता सर 17 जुलाई 2019 का है सर एक लिखित सवाल पूछा गया था जिसमें राजमंत्री जीतेंदर सिंग ने ये बात कही थी कि 2012 को OVC का प्रतनित है तो 16.55 फीसदी था जो 2016 में बढ़कर 21.57 फीसदी हो गया यह 2016 के बात के तो आकड़े ही नहीं है सर क्यों रहेंगे क्योंकि 2016 में तो आपका जनगणना का कम्प्लीट हो चुका था आपने आकड़े ही नहीं पेस किया तो यह बढ़ गया सर आपके अकोर्डिंग बढ़ गया यह देखे सुनिए जो जाती गत आरक्षण की बात है वो कांग्रिस पार्टी ने इस देश की लोगों को दिया था और आगे भी बढ़ेगा कांग्रिस पार्टी ने लड़ी है उनको अपलिफ्ट करने का बात हो चाहे लोग सभा में अरक्षण की बात हो चाहे नगर पालिका और नगर पंचाय तो में अरक्षण की बात हो तो उनका शोचल अपलिफ्टमेंट हमेशा कांग्रिस पार्टी का एक अजर्ड़ा That with Holy पूरे में समाज के लिए लेकिन पता है तमाम राइजित पार्टियों से यहां एक सवाल एक बात कहना चाहूंगे कि कोशिश पूरी रहती है लेकिन पता है सर जब देश की जनता जाती है तो इमर्जनसी के बाद कॉंगरस की हालत भी देखी थी और आज अगर आप कहे रहें ना कि बीजेपी अहंकार में तो इसकी हालत भी देख लेगी जनता जब जाग जाती है ना सर तो तमाम पार्टिया ना शुटाइब हो जाती है जो बात कह रहे है हरीश भार्दवाज जी उसमें जरा भी दम है जब सिफारिश की गई जब मंडल आयोग बना और उसके बाद सिफारिश लागो की गई उस समय से लेके अभी तक सर अभी तक आयोग खुद कह रहा है कि उन्हें बहुत मुश्किल आ रहे हैं उनके पास डे जब नहीं रहेंगे तो पॉलिसी कैसे इंप्लिमेट की जाएंगे एक तु ये बात है और दूसरी बात में एक और चीज यहां पर कहूंगा कि जो पॉलिसी है नहाँ पर जातीकत आखडा जो लिया जा रहा है वो रिजर्वेशन के लिए जा रहा है किसी डवलमेंटल प्र करेगा कि जन गड़ना किसमी की जाएगी नहीं की जाएगी रिकमाट सिपारज कर सकता है कोई भी स्टेक कर सकता है तो बैदने जैसे कि यूपी भी कर सकता है सारी स्टेक करते अभी जैसे सी डवले एक विसे है तो बहुरी बहुरी से शेक उने बेज आए सेंटर को लेकिन सेंटर बात दे नहीं है सेंटर जो डिसाइड करे वो अपनी साफ्चे करेगा लेकिन मैं यहाँ पर यह कह रहा हूं क है दो हजार किया रहा है में जब जड़गना हो चुकी है हमारे पास 21 की 31 की जड़गना के अधार पर बात कर रहे है तो अब हमारे पास आंक्डे तो है तो दुबारा उस आंक्डे को करने की यह ओपन कराए गवर्मेंट पर यह प्रेसर करें जो भी गवर्मेंट है वो यह अगड़े तो आप बता रहे हैं तो आप बताइए तो आप बताईए कि आप ने अगड़े गवर्मेंट है सब्सक्राइब निकाली आकड़े 54.71 जी जलित लोगों पर आज करता है और लगाता है लोग सब्सक्राइब चुपा के रखा आज भी जादकत जड़ना का सीधा संबन्द अरक्षर से यह लोग आरक्षर को चुपाना चाहते हैं 50.5 परसेंट आज देश की 15 परसेंट जिनता उसका दोवन कर रही है और जब जादकत जड़ना हो जाएगी तो यहां के जाती आधार पर उनको आरक्षर का लाम मिलेगा आज यह भारती जिनता पार्टी और कांग्रेस पार्टी के लोग इसलिए गुमा गुमा के बात कर रही है और जाती जाती जनगनना ना कराने का नुकसान क्या है समझाईए जरा तकी समझ में तो आए कि यह सियासत कर रहे हैं यह वाल गूगल के अंकड़े अर्विंद कठेरिया बोल रहे हैं बताए जीए और कि जेस्टा मेरा ना नो चाहए जिसकी सरकारे रही हो अभी तक जो निचले पैदान पे जिसके बारे में हम लुग सारे लोग कोही नहीं चाहिए गा जोई निछले सत्तर पर है उसकी इस्तिति बहतर ना हो सब कोई चाहते हैं लेकिन अभी तक सत्या में चाहिए वो कॉंग्रेस बैठी हो या सब भारतीय जंता पार्टी बैठी हो उन लोगों ने तो छल किया ही किया जो उनके अपने थे जिन लोगों ने जंडा बुलंद किया यहां चौदरी जी जैसे लोग बैठें यहां प अगे भी होगी आज भी हो रही है दुसरी बात की स्थिती में वाकाई सुधार आई है तो जाती के आधार पर एक बात तो तैह होगी होगी जब सामने आएगी तो तैह होगी कि आखिर किस जाती में निचले पे हो या उपरी अस्थर पे हो किनकी संख्या प्रतीशत में कितनी है के अंदर से जो पहुंचे उसके लाब के बारे में जिसके बारे में हम लोग चर्चा कर काम करती है मुच्किल यह है कि किन्दो सरकार भी मांदारी से काम नहीं करना चाहती है वो भी खास करके चुनाओं को ध्यान में रखते हुए वो भी सगूफे मैंने कहा कि लोगोंने क्या किया यह खुद समाज किby के मैं बैठे हैं यह बताए जाए। जाट करिहें यह यह चंद लोग अपने आपको खुесяर बता रहे हैं यह रखाने कुछ हुआ है! प्रदेश सरकारें भी लगातार मंग कर रहे हैं जातियों के आदार पर किरांती सुरू हो चुकी है प्रदेश सरकारें भी लगातार मंग कर रहे हैं ये समनलों की इन सरकारों को ऐसा करना पड़ेगा साथ पार्टी यहां पर जो अपरी तबका का अंडर भी जो आठ रूप से पिछड़े लो गया शुर्ट के लिया विद्यानि था अपने घर को बहा है अपने भाईयों को बहा है केबल बोर्ट ले करके अपनी सत्ता और सत्ता से पैसे का खेला है पूरा देश को पता है तो यह लगता है कि जब बातियां आपसे मेरती है तो एक दूसरे में जो चिटा कशी होती है उसका पादी बहुत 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 होना हकीकत निकल के सामने आती है दरंदी चौधरी तोड़ी से शिंगारी के तोड़ी आप राच से अंड़क्स पे पहुँच गए और हरीश भादवाजी आप आज यहां बैक्टर बात कर रहे हैं कि राच से हित में जो काम हो वो सरकार को करना चाहिए जिसमें खुद मंदल आयोग की सिपारिश मंदल आयोग के गठन से लेकर और मंदल आयोग के जब चीजें लागो हुई उसके बाद से कपकप कॉंग्रस रही है सत्ता में क्या आपको पता नहीं है सर क्या 1931 के बाद कभी आपने महसूस नहीं किया 2011 में बात भी हुई तो अभी तर आकड़े जारी नहीं हुए आप ही के यूपियर 2 के कारेकाल में शुरुवात हुई थी सर और इंडिया के कारेकाल में समाप्ती हुई है दोनों सरकारे दोनों सरकारे कहेंगे कि यहां failure और उसके बाद बैटके दरंजी चौधरी और अर्विंद के ठेरिया यहां बात करते हैं क्योंकि सिर्फ और सिर्फ इसम अरक चड़ा है और आप समझ नहीं रहे हैं अधिन करते हैं क्या है दो हजार इसकी जनगन ना जाती आधारी तो यह मांग ही क्यों सब्सक्राइब करने के लिए जर्फ और एक होता है कि मुझे पता है मैं क्यों हूं रैली में प्लीज के बारे आने वाड़े आने वाड़े इमांदारी से जनगनना करवाएं और यह पहले साल इनको चाप करवाई यह क्या बोलते हैं गुगल से देख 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 गुगल इस देखा जाता है अरे अर्वें जी बहुत ही सीरिस इशू चल रहा है अर्वें जी आप नहीं समझ रहें सर्व सर्वें आप जिसकी बात हैं अर्वें जी बता दीजे के गुगल पका है अगर आपके गुगल पावशान्त हो गए हो अगर बात अच्छी बात अब अच्छी बात सर्वाग पर बनाएंगे संदीब दूबे अभी सार्जुनिक नहीं की गई है चीजे खामिया अगर निकालू सर तो वह भी आकड़े अगर आप चाहेंगे तो पढ़ दूगी वह आकड़े भी कि कितनी खामिया निकली है सब्सक्राइब करने दीजिए वह इस पर चर्चा कर लेंगे अब देश के लिए जवाब दीजिए आप दार्शनी कंठार वासिक जाने तो नहीं होगा तो नहीं होगा नहीं सब्सक्राइब करने चाहिए जब जनगणना हो गई है और इतने पैसे खर्च होते हैं सरकार के खजाने में जो भी पैसे हैं वो किसके हैं वो टैक्सपेर के हैं टैकसे से आपको मिलते हैं अगर चार करोड से उपर की राशी खर्च की गई है 2011 में सोशियो एकनॉमिक कास बेज जनगणना की गई क्योंकि इतने दिनों से मांग उठ रही थी तमाम राजनीतिक दल में ये बाते उठी थी और इसके लिए सर्वे कराया गया आंक्रे हैं सारजुनिक नहीं किये जा रहे हैं तो सारजुनिक क्यों नहीं किये जा रहे हैं और 2021 की मांग क्यों की जा रही है कि 2021 में और इसके बीच राजना सिंग अगर 2018 में ये कहते हैं कि हम करेंगे तो 2019 का चुनाव साधने के लिए नहीं देखिए श्विता जी ये विश्य हम लोग को थोड़ा सा और गंभीरता है सोच चलिए और गंभीर ले गई या कॉंग्रेस के लोग और एक हमारे बड़े भाई जो हैं बस्पा के न बोले तो हम किसी विश्य पे नहीं जाते हैं इस देश में क्या इस तरह होना चाहिए कि नहीं पर हम लोग खुदी दिल पे हाथ रखके यह सोच चाहिए इस देश की हमारी सरकार जैसे मित्र लोग कह रहे हैं साथ जो चाहिए हैं से वितृत सफक OnisNak arc । इस देश देश कीने मित्शा हो केती हो जेता नहीं गारे नहीं दो इसपार जाए जान को सकता हो जब्तकि क्यों क्jśćा को जो देए हैं संधीपजी ड़ुवाब दे हैं संधीप की जवाब देई हैं संधी़ जी ड़ुदी सुझेना ओरिया रोजमिया हैं कि आसे कैने दिस्ति निए निकों परद करते हैं चarmedढानों करा में अबना बहुत है से श्वाषं क्तातर के लिये वीद कर्बाल आ सिर्मिंट को करना होता तो कपका कर लिए होते सर संदीव जी करपिया प्लीज तुने वह किस पर ध्यान दे दर्मीर चोधिन ने कहा डाटा ना होने के कारण से उन से से लेकर आज तक का दिक्केते आ रही है उसी आधार पर अश्री साल से जादा हो चुके उसी आधार पर आज भी हम फैसले ले रहे हैं कि जाट दूसी बात तुने आप दूसी बात तुने कांगरेस ने कार्ण चाहती को और चाहती है यहाग तो शर्क वरण वरत दूसी आधार पर श्रकत करण दूसी बात दूसी बात दूसी काम करते हैं आपको लगता है कि प्रेजेंट सरकार या जो भी पुराने सरकार रही है क्या ये दलित चिंतक लगती है जिस तरीके के चीजे हो रही है जब आकड़े है सरकार के पास जारी नहीं किये जारे हैं तो क्या माना जाए कि सरकार की मन्शा ठीक है हैं कि सरकार की बंसा में दला की बात नहीं कर रहा तो तक बात आ रहा है कि मैंने पहले ही किसके लिए अब जहां बात होती है तो रिजर्वेशन कितना है कितने सेक्टर बच रहे हैं जहां रिजर्वेशन मिल रहा है दूसरी बात यह जो बात होगा पॉलिसीज है गवर्मेंट के डवलमेंट के जो बजट आता है उसके आधार पर लोग होँआ सोचेंगे कि विकास के लिए हमें बजट में इस्थान द बचाइब आधार जाए उसके लिए लड़ने के लिए अक मजबूत उने आधार मिल जाएगा लेकिन अभी केंदर सरकार प्रदेश सरकार को बजट देती है उसमें जाती है फुलके बताईए ना अब आरा अरश कि दूने नहां और अला जोड़ा है आप नहीं केंदर सरका केंदर सरकार की तरफ से प्रदेश सरकार को बजट दिया जाता है लेकिन क्योंकि आकड़े नहीं है तो वो एक सभी लोग का ओवराल करके वो पैकेज दिया जाता है लेकिन वो फंड जो होता है वो जातियों के लिए ही जो जो ये मंत्राले बने हैं जो ये रन कर रहे हैं जिसको मैंने पढ़ा कि राश्ट पिछणा वर्ग बना है आयोग बने हैं उनके लिए दिये जाते हैं सर आंकड़े नहीं है बस अंदादम दिया जाता है अगर हम पिछले साथ दो अगर हम पिछले सब्सक्राइब अगर हम पिछले सब्सक्राइब सब्सक्राइब अगर हम पिछले सब्सक्राइब अगर हम इस प्रकार से प्राइवेट सर्थी जा रही है तो हम यह मांग करते हैं कि यह प्राइवेट सेक्टर में भी रिजर्वेशन दें और उनके नहीं होगी नदर प्रियास करें जब बच्चा होगा पुर्ण लिए दि लगता है क्योंकि 2014 के बाद हम देखें तो जातर नहीं है इसलिए अब बात की जाती है आज सवाल यह है कि भारतिये जन्ता पार्टी के हरे कामों पर संदेह के नजर से कोई नजर देख रहा है तो उसके पीशे कारण है यह लोग आंकलों की बाजीगरी करने में काफी माहिर है अब देखिए इनके पास पहले सुनें तो सही पहले जुटाने के यही है चीज भी मेरी पट भी मेरी ऐसे कोरेंसिक अभी आप पो बताया गया कि आपको बताया गया कि आपको बढ़ने के कोई जवाब नहीं तो बिद्दी जवाब चुने के अपको बनाट करें कि अज़ा थी बाट वर्ट यह प्रभाव प्रेंसिक अपता को इस वाब संदें रोड़ने का अपको बसालगरी एक प्रश्राख सब्सक्राइब tiere और अधिया खीक ए जो कि आपना शेंडूने पोजोह खिए और ऐसे आपको जोह है करना है प्लीस पॉजिटिफ कमिंद के साथ में वह वाइंड परना चाहिए संजीब कौशिक क्लोजिग कमिंद 30 सेंड फिर होना क्या चाहिए सर दोजार ग्यारा जब और चुका है सुझाव दीजेए सर मैं यही कह रहा हूं कि सरकारी मांदारी से काम पर होना चाहिए मेरा मा पर उसको बहुत बुरा हाल है उनका उसका लाब होता है उसका नावे प्रफेसर सहाब अगर सही रहे तो जाती का ताक्रे आने चाहिए इस बात के सहिंबत हूं वही वाली बात है। को लेकिन डिसीजन केंदर सरकार का होगा तो अब देखने वाली बात होगी कि NPR के मौझूदा स्वरूप जो की केंदर सरकार लेकर आई है उस पर इतना बवाल बढ़ गया है तो क्या जातिगत जनगणना की एक जो मास्टर स्ट्रोक प्ले किया गया है बिहार की तरफ से नि परचा को सवाप करती हूँ आप देखते लिए आनाइन टीवी सिर्फ खबर के लिए मैं दूपर के जाहे हैं कि परताफ भास पिल्या कि दुबारा वोगिया और अबारे मां को बाला पहुत संबती है इस को पास करवाई है जुंदर्देश की सरकार स्ट्रदेश की विदासवा सक्षम यह सरकार नक्रदब को बोलगा करे ने सुने ज़िए